हेलो साथियों, मैं गर्वित कुमार आप सबका Exam axis परिवार में स्वागत करता हूं। और एक बार पुनः आपको मैं बता दूं कि 1 से 25 तक के सभी प्रश्न यहां पे आपको देखने को मिलेंगे। 100 से 125 तक के सभी प्रश्न आपको वन बाय वन करके मिलेंगे और विद इन 15 मिनट के अंदर आपको सोल्यूशन में देने की पूरा कोशिश करूंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और एकदम सटीक 100% सही आंसर के साथ मैं आया हूं। एक दो क्वेश्चन पे आपको चैलेंज करना है, वो मैं आपको बता दूंगा। चलिए चलते हैं। सबसे पहले आपका लैंग्वेज स्टार्ट करते हैं। लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज आया था, तो जिसमें मैंने इंग्लिश के लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। लिखा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति में लिखा है निशा भोजन करने के बाद सैर को जाती है, ऑप्शन होगा। निम्नलिखित पर्यायों में आज्ञा शब्द का समानार्थी होता है आदेश। निम्नलिखित में सबसे उचित शब्द का चयन कीजिए। तो उचित शब्द आपके सामने क्या है मेरे प्यारे साथियों? तो यहाँ पे सामाजिक नहीं होता है, सामाजिक होता है। क्या होता है? सामाजिक होता है। सामाजिक ऑप्शन जो होगा वह सही होगा, ऑप्शन नंबर 3। निम्नलिखित पर्यायों से भीड़ शब्द का बहुवचन होगा भीड़े। भीड़े आधा न होगा ऊपर, भीड़े होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने 5 है, एकदम सही और सटीक जानकारी एक एक क्वेश्चन आपके लिए होगा। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन यानी 5 नंबर पे चर्चा करते हैं हम। निम्नलिखित वाक्यों में उचित सर्वनाम का चयन कीजिए, तो वह उचित सर्वनाम होगा। यहाँ पे लिखा है उषा काम किया था, उसने काम किया था, यानी था किस में आता है? तो भविष्य काल में नहीं आता है, तो भविष्य काल गलत हो गया। वर्तमान काल में नहीं आता है, गलत हो गया, इनमें से कोई नहीं, ये आपका भूतकाल में आता है, पीछे बीत गया जो कहते हैं भूतकाल। आगे चलते हैं। निम्नलिखित पर्यायों में नश्वर शब्द का उचित अर्थ क्या होगा? नश्वर मतलब नष्ट होने वाला। क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित में धर्म में क्या उपसर्ग जोड़ा जाए? धर्म में उपसर्ग जोड़ना है तो धर्म के आगे अधर्म हो जाएगा, अधर्म उपसर्ग जोड़ेंगे तो इसकी भाषा बदल जाएगी, कहने का तात्पर्य बदल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका सेकंड होगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित पर्यायों को में से समाप्त शब्द का विलोमार्थी होगा। समाप्त मतलब खत्म, खत्म का क्या होगा? आरंभ। अंत तो उसका प्रवाची होगा, मध्य मतलब बीच में होता है, समीप मतलब बहुत ही नजदीक होता है, तो इसका हो जाएगा आपके सामने अंत, अंत हो जाएगा अंत, समाप्त का अंत हो जाएगा। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित पर्यायों में से विषम शब्द चुनिए। आपको विषम शब्द बताना है कि कौन सा शब्द विषम है। मन हो गया, हाथ हो गया, नाक, ये सभी पार्ट ऑफ बॉडी है, लेकिन ये बॉडी का पार्ट नहीं होता है, मन विचलित रहता है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है ग्यारह, निम्नलिखित पर्यायों में से प्राचीन शब्द का समानार्थी होगा। समानार्थी मतलब समान होता है, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों इसका आंसर हो जाएगा, क्या लिखा है, प्राचीन मतलब क्या होता है, बहुत पहले की बात, यानी पुराना बात कर रहा है, बहुत पहले मतलब पुराना बातें कर रहा है आपके सामने। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न इधर होगा, एकदम क्रम वाइज हम सभी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, सोचना नहीं है, एक एक क्वेश्चन का आपको जवाब देना है, पूरा एकदम डिस्कस करते हुए चलेंगे, हर एक प्रश्न आपको बताने की पूरा कोशिश करेंगे, तो आप लोग बस बने रहिएगा वीडियो में। राहुल के पिताजी बाजार से सामान लेकर वापस घर आ रहे थे, उनके साथ उनका पालतू कुत्ता शेरा भी था, यानी कुत्ता का नाम क्या था, शेरा था, ठीक है। रास्ते में एक बदमाश उनके पास आया, बदमाश ने पिताजी के हाथ से थैला छीन लिया, यानी बदमाश जो था पिताजी के हाथ से थैला छीन लेता है और भागने लगा। शेरा तुरंत बदमाश के ऊपर झपटा और शेरा को, शेरा मतलब कुत्ता, शेरा को अपनी ओर झपटते देख बदमाश डर गया और थैला छोड़कर भाग गया। शेरा अपनी मुंह में पकड़कर थैला वापस लाया, यानी शेरा मतलब कुत्ता ने अपने मुंह में क्या क्या था, उसको लेकर आया था। पिताजी शेरा से बहुत खुश हुए और उन्होंने प्यार से शेरा को गले लगा लिया, शेरा मतलब कुत्ते को गले लगा लिया। दोनों खुशी खुशी वहां से घर चले गए। एक एक प्रश्न का आंसर दीजिएगा, बहुत आसान आपके सामने पैराग्राफ पूछा गया था। राहुल के पिताजी कहाँ से वापस आ रहे थे, तो बाजार से। पिताजी के साथ कौन था, तो उनका शेरा कुत्ता था, ठीक है। बदमाश क्या छीन कर भाग गया, तो बदमाश थैला छीना तभी ना पिताजी कुत्ता भागा उसके पीछे पीछे और झपट लिया उसको, थैला था। शेरा थैला वापस कैसे लेकर आया, तो मुंह में दबा कर लेकर आया था शेरा। अगला प्रश्न आपके सामने, पिताजी ने किसे गले लगा लिया भाई, तो जब शेरा जो था यानी कुत्ता जो था बदमाश से झपट कर लाया शेरा, तो शेरा को उन्होंने गले लगा लिया। शेरा मतलब कुत्ते को उन्होंने गले लगा लिया, ठीक है। कुत्ते को गले लगाते देख सब लोग खुश हो गए थे बाबू, याद रखना। अगला प्रश्न आपके सामने है, बारह के बाद आपका कौन सा प्रश्न आता है शेरा, ये कौन सा प्रश्न था आपका, सोलह। सोलह के बाद सत्रह नंबर पर चलते हैं। क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित वाक्य का काल पहचानिए। गौरी गर्मी की छुट्टी में शिमला जाने वाली है, मतलब शिमला जाने वाली है, भविष्य की बात कर रहा है, नो भूत नो वर्तमान, ओनली भविष्य। निम्नलिखित पर्यायों से जीवन शब्द का विलोमार्थी क्या होगा, जियतनी तमुअबे करम, यानी जीना का मरना होता है विलोम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वह हमेशा अपने साथ किताब रखता है।
किताब, तो यहाँ पे क्या पूछा गया, वाक्य में से नाम पहचानिए। तो वह कोई नाम नहीं होता, हमेशा कोई नाम नहीं होता, अपने कोई नाम नहीं होते, साथ कोई नाम नहीं होता, रखता कोई नाम नहीं होता, किताब इज ओनली अ नाम, तो किताब होगा सिर्फ नाम। ठीक है, निम्नलिखित वाक्य में से क्रिया पहचानिए। क्रिया मतलब कोई एक्टिविटी का करना होता है। तो यहाँ पे रमेश एक नाम है, हर एक नाम है, दीन कुछ नहीं है, बगीचा एक प्लेस का नाम है, और मैं खेलता क्या है, एक क्रिया हो गया, तो खेलना हो जाएगा क्रिया, यानी ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, लिखा यहाँ पे निम्नलिखित मुहावरे का उचित अर्थ पहचानिए। अरे पिताजी आप तो आग बबूले हो गए हैं अपने बेटे के ऊपर। मम्मी बोली क्यों आप हमेशा आग बबूले हो जाते हैं बेटे के ऊपर, यानी पिताजी बहुत क्रोधित हो जाते हैं अपने बेटे के ऊपर, उसे आग बबूला बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्रोधित होना होगा। अगले प्रश्न, आंखों में धूल झोंकना। आंखों में धूल झोंक दिया मेरे को दुकानदार ने, पत्थर बेच दिया मेरे सामने, यानी मुझको धोखा दे दिया। सुधा नौकरी करना चाहती है, तो सुधा भाई नौकरी करना चाहती है, तो ऑप्शन नंबर आपका सेकंड सही होगा। अगले प्रश्न इत्मीनान से देखिएगा, सब सही हो जाएगा। छाती पीटना, अरे भाई बड़ी शोकाकुल परिवार है, छाती पीट रहा है। रमन के मरने के बाद उसकी माता छाती पीट रही है। उचित विकल्प से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रात में उजाला, रात में उजाला होता है, गलत बात। प्रकाश होता है, गलत बात। तो रात में होता का है, तो रात में अंधेरा होता है, अंधेरी कायम होती है, तो यहाँ पे अंधेरा भराएगा। चलिए 25 क्वेश्चन में आप बताइएगा कितना सही है। अगला टॉपिक है हमारा मैथमेटिक्स का। 25 आउट आउट ऑफ 25 में बताइए कितना सही है आपका। अगला टॉपिक हमारा होगा मैथमेटिक्स का। तो एक एक क्वेश्चन को आपको दिखाते जाऊंगा, लाइन बाय लाइन कराऊंगा, याद रखना लाइन बाय लाइन। थोड़ा प्रश्न पेपर इधर उधर भेजा गया था, उससे आपको घबराना नहीं है, एकदम इत्मीनान से चलते रहना है। चलिए अब गणित का टॉपिक आपके सामने आया है, जो क्वेश्चन लगेगा कि आपको टिपिकल लगा उसे हम कराने की पूरा कोशिश करेंगे। अब आएगी बात गणित की। गणित में आपके टोटल 50 क्वेश्चन होंगे और लास्ट में आपको बताना है कि गणित का कितना प्रश्न आपका सही है, 50 में कितना नंबर आपके बन रहे हैं। देखिए भाई, जो क्वेश्चन लगेगा कि आपको कराना चाहिए वही क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, अदरवाइज आंसर बता के निकल जाऊंगा। चलिए देखते हैं आपके सामने पहला प्रश्न आपके सामने आखिर में आ गया है। बोल रहा है नीचे दी गई तालिका में एक दुकानदार कुछ वस्तुओं की कीमत दर्शा रहा है और बोल रहा है वस्तु है चीनी, चावल, काफी, गेहूं और उसका कीमत है ये। ठीक है, आइए अब देख लेते हैं क्या क्वेश्चन पूछा है। ये उसका क्वेश्चन है, चीनी और चावल की संयुक्त कीमत। चीनी और चावल की संयुक्त कीमत कितनी है, बहत्तर रुपया प्लस में एक सौ आठ रुपया कितना हो जाता है मेरे भाई, दुगो, और यहाँ पे आठ और एक सौ अस्सी रुपया हो जाता है। दोनों कीमत कितनी हो जाती है, चीनी और चावल की एक सौ अस्सी रुपया हो जाएगी, हो जाएगी ना।
उसके बाद पूछ रहा है एक सौ अस्सी रुपया आपकी हो गई। अब कट करते हैं इसको। देखिए भाई मोबाइल का स्क्रीन है, ज़्यादा आपको नहीं लिखने को मिल सकता है। गेहूं की संयुक्त कीमत से कितना अनुपात है, काफ़ी, तो ये दोनों का मिलके कितना हो गया एक सौ अस्सी, ठीक है। और पूछ रहा है कि गेहूं और किसकी कीमत, काफ़ी की कीमत का संयुक्त बताइए। तो सात तीन दस का जीरो और, और हो गया छः तीन नौ, नौ एक दस के जीरो और हासिल एक, यहाँ पे तीन हो गया, एक शून्य से एक शून्य कट गया और ये हो जाएगा आपका, अ, एक बार देख लीजिएगा जोड़ के, आपको सही दिखना चाहिए। तो आप करना क्या चाहते हैं, तो हम चाहते हैं कि ये हो जाए आपका कितना चार और ये कितना हो जाए आपका दो चाहिए पंद्रह हो जाए, कितना हो जाए पंद्रह। तो अभी तक कोई ऑप्शन क्यों नहीं मिला यार, एक बार देख लो भाई जोड़ के बढ़िया से। बहत्तर एक सौ अस्सी हो जाएगा, चावल और चीनी का संयुक्त कीमत एक सौ अस्सी रुपया हो जाएगा और इसका कीमत कितना हो जाएगा, तो इसका कीमत आपका तीन सौ रुपया हो जाएगा। ये कैंसिल हुआ, छह तिरी अठारह और छः पचे तीस, सॉरी तीन सौ मंदे पाँच आएगा आपका। तीन सौ मंदे पाँच किसी भी ऑप्शन में होगा वो आपका सही होगा। देखिए मिस्टेक सबसे होती है मगर ऐसा मिस्टेक नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सेवन है, अनुपात दो अपान तीन क्या है, दो अपान तीन प्राप्त करने के लिए अनुपात सात बंदे तेरह के हर पद में से कौन सी संख्या कम संख्या की जाए। ये बहुत इजी क्वेश्चन था, आपको बता दूं कि सेवन अपान तेरह के हर में से कितना घटाया जाए कि आपका दो अपान में तीन आ जाए, दो अपान में तीन आ जाए। तो इसका आंसर आपको कुछ नहीं करना था, बस ये लिख देना था दो अपान में तीन, ये, ये क्या कर देना था आपको, या ये कर देना था। साथ आपके सामने जो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है इसे चैलेंजिंग में रख लीजिएगा, इसे चैलेंज करना है आपको, क्या करना है, चैलेंज करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा एक घड़ी बारह सौ पचहत्तर में बेचकर जावेद को पंद्रह प्रतिशत का नुकसान हुआ, तो दस प्रतिशत लाभ पाने के लिए घड़ी को कितनी में बेचनी होगी। बड़ी बहुत बढ़िया क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन है। इतना में तो बंदे ने बेच दिया तो पंद्रह परसेंट का नुकसान होता है, ठीक है। वो जब बारह सौ पचहत्तर में बेचा तो कितने पर बेचा, पचासी पे, और उसे कितना लाभ चाहिए, दस का, तो एक सौ दस कर दो भाई, इतना कर दोगे गुणा करोगे जो भी आपका आंसर आएगा वो होगा। तो इस बच्चे ने ये क्वेश्चन सही किया था तो उसका ऑप्शन होगा सोलह सौ पचास, ठीक है। बस हम आपको ट्रिक बताते जाएंगे। ट्वेंटी नाइन का बच्चे ने भी सही किया है, ठीक है, बच्चे ने सही नहीं किया है, बच्चे ने गलत कर रखा है इसको। पूरे क्वेश्चन जब आप करेंगे तो आप पाएंगे कि नब्बे हजार इसका आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर तीस बोल रहा है दिए गए में कौन सा सत्य है, तो मेरे दोस्त आपको सत्य छांटना है, कुछ नहीं छांटना है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में भी आपको इसका मान निकालना है, तो मैं बता रहा हूँ पहले ही कि मेरा ये पेन है ना, और ये मैं मोबाइल की स्क्रीन पे कर रहा हूँ तो बहुत अधिक समय लग सकता है करने में, और ये बार बार कट कर करना पड़ेगा, तो सोल्यूशन बड़ी मुश्किल से होता है। तो मैं डायरेक्ट आपको आंसर ही बताते चल रहा हूँ। इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर।
इसका पूछ रहा है कि मध्य 22 है, माध्यम माध्यमान 22 है। माध्यमान मतलब क्या होता है, एवरेज 22 है। तो आपको ये बताना है कि ए का मान कितना होगा। तो कुछ नहीं, इन सभी को प्लस कर देना है। प्लस करने के बाद अपन में 5 करके इसको 22 कर देना है और 22 पच्चीस कितना हो जाता है, 110 हो जाता है। सभी के जोड़ के और इसमें से माइनस कर दोगे तो आपका ए का मान निकल जाएगा। तो इसका आंसर अभी तक क्या आया है देखने को, तो यहाँ पे आपको 47 ही मिलेगा। चलिए 33 आपको बता दूं कितना आएगा 33 का। तो 33 का बच्चे ने सही किया है, 34.75 आएगा। 34, 34 भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। तो 34 का भी आंसर बच्चे ने सही किया है, छः सही एक अपन चार परसेंट आएगा। 4 दिन का कितना प्रतिशत 6 घंटे होगा, 6 घंटे अपन में 4 दिन में 96 होता है, होता है ना, कितना होता है, 4 दिन का कितना प्रतिशत होगा और गुणे 100 कर देना है आपको। कितना बार जाएगा, 16 बार में, 16 छक्का छियानवे, एक चार अपान में 16 हो जाएगा। तो एक अपान में कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। आपका ऑप्शन कौन मिल रहा है, छः सौ एक अपान चार, तो आपका मिल रहा है छः सौ एक अपान चार, ऑप्शन नंबर 3। चलते हैं 35 नंबर क्वेश्चन पे। देखिए जो क्वेश्चन आपको लगेगा कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कमेंट कर सकते हैं, मैं लाइव सेशन आपका देख रहा हूँ, उस पर मैं स्पेशली एक वीडियो बना दूंगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बोल रहा है क्वेश्चन 35, सूची 1 तथा सूची सेकंड से मिलनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन आपके सामने 35 का तीसरा हो जाएगा। एक बार मिलाइएगा, सबसे लंबी जीवा क्या होती है, सबसे लंबी जीवा को हम व्यास ही बोलते हैं। सबसे लंबी जीवा को व्यास। दो त्रिज्या के मध्य का स्थान होता है, दो त्रिज्या के मध्य का स्थान क्या होता है, वृत्तखंड होता है। फिर अगला प्रश्न है, वृत्त का आधा क्या होता है, तो त्रिज्या होता है। वृत्त का आधा, सॉरी सॉरी वृत्त का आधा क्या होता है, अर्धवृत्त होता है। व्यास का आधा त्रिज्या होता है, व्यास का आधा आपका त्रिज्या एक नंबर इसमें ही है, तो आपका 3 नंबर सही होगा। ठीक है, कह रहा है प्रत्येक घन की बात किया है, तो 36 का ऑप्शन आपका एक सौ बानवे आ जाएगा। 37, एक घनाभ की एक बाजू का परिमाण 40 सेंटीमीटर है, यदि इस घनाभ की लंबाई गहराई इतना इतना हो तो इसका क्षेत्रफल बहुत ही बढ़िया निकाला है, 728 होगा। ये बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी चार क्रमागत संयुक्त संख्या है, चार क्रमागत संयुक्त संख्या कौन सी है, तो यहाँ पे चार क्रमागत संयुक्त संख्या देखी जाए तो मेरे हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर कौन सा मिलना चाहिए, 4 है। ऑप्शन नंबर आपका 4 है। अरे कहाँ भाग रहा है रे भाई, थोड़ा सा छोटा कर दे इसको। हाँ ये देखो यहाँ पे क्या होगा, ये होगा 4 नंबर। 70 और 100 के बीच में अभाज्य युग्म बताइए। अभाज्य युग्म मतलब होता है गैप होना चाहिए 2 का और होनी चाहिए लगातार। तो यहाँ पे कौन है, इकहत्तर और तिहत्तर, गुड। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन नंबर चालीस, नीचे दिए गए त्रिभुज की दो भुजा और कोण के आधार पर त्रिभुज का नाम बताइए। पहले बात ये रिप्रेजेंट कर रहा है समकोण को, किसको बता रहा है? समकोण, यानी राइट एंगल को बता रहा है। समकोण किसमें है? ऑप्शन नंबर तीन में है और ऑप्शन नंबर दो में है। और आपकी सबसे सब भुजाएं अलग-अलग है तो इसे हम विषम बाहु बोलते हैं, विषम बाहु बोलते हैं, आइसोस्केलन ट्रायंगल, यानी ऑप्शन नंबर टू सही है। चलिए अगला बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 41, नीचे दी गई विधान दिए गए एक अभिकथन में, बहुत पढ़ने में समय लगेगा तो डायरेक्ट ऑप्शन देखिए, बच्चे ने ये गलत मारा है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है उनचास चौवन में, किसमें? चौवन में आपको भाग लगाना है पॉइंट जीरो जीरो नाइन से, तो ये जितना आपका यहाँ पे पॉइंट के बाद अंक है ऊपर मल्टीप्लाई कर दो एक हज़ार से और भाग कर दो नौ से, नौ छः का कितना हो जाएगा चौवन, और चौवन गुणे एक हज़ार तो छः हज़ार आपका ऑप्शन हो जाएगा, ये मार दो छः हज़ार। चलो चलते हैं तिरालीस नंबर क्वेश्चन पे। तिरालीस नंबर, एक एक क्वेश्चन हम आपको पूरी इत्मीनान से बताने वाले हैं, नो टेंशन भाई, लेने का नहीं। तिरालीस नंबर पूछ रहा है मनुष्य के शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, उसे फ़ारेनहाइट में परिवर्तित किया जाए तो आपको पता होना चाहिए पाँच अपान में नौ इक्वल टू आपका मेरे हिसाब से एफ माइनस थर्टी टू होता है, यही तो होता है। इसमें आप लगाएंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। थर्टी सेवन डिग्री आपसे बोला है, गुणे नौ हो जाएगा, अपाने पाँच हो जाएगा, equal to F minus thirty two हो जाएगा, ये लास्ट में जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और प्लस होने के बाद आपका फ़ारेनहाइट का मान निकल जाएगा, तो इसका मान आएगा ऑप्शन नंबर फोर। चलिए ये बोल रहा है आपके सामने माइनस पचास डिग्री और बहत्तर डिग्री के बीच में अंतर कितने का है, तो आप कोई बात नहीं है, फटाक से निकाल सकते हैं कि अंतर कितने का है। क्वेश्चन नंबर कितना है चौवालीस, बच्चे ने सही निकाला है एक सौ बाईस डिग्री सेल्सियस। ओके, ये घटाना नहीं है, माइनस पचास डिग्री के बाद आता है प्लस जीरो एक दो, तो पचास डिग्री है ही और प्लस में बहत्तर डिग्री, घटाना थोड़े ना है, ये घटावे के बाद एक सौ आपका बाईस डिग्री होगा, घटाना रहता तब ना घटाना है। आपको अंतर पूछा गया है तो अंतर भी ऐसे क्या करते, बहत्तर माइनस और माइनस पचास डिग्री, तो माइनस माइनस प्लस हो जाता, बहत्तर पचास हो जाता, कितना हो जाता है मेरे दोस्त, फटाक से बता दो। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस होगा इसका आंसर, एक सौ बाईस।
18 किलोग्राम 500 ग्राम को किलोग्राम में परिवर्तित कीजिए तो कितना हो जाएगा, 5 ग्राम अपान में 1000 होगा। तो क्या कहोगे, 5 पे दो गो जीरो लगेगा, उसके बाद 5 होगा और 18 केजी में इसको जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा। ये वाला आपका ऑप्शन होना चाहिए, कौन सा है, देखिए ऑप्शन नंबर 4 है। 46, जब किलोमीटर को मिलीमीटर में परिवर्तित करते हैं तो एक किलोमीटर में लगे शून्यों की संख्या कितनी होती है। तो देखो भाई कितनी होती है, तो 6 होती है। कितनी होती है, 6 होती है। जब आप एक किलोमीटर को किलोमीटर, एक किलोमीटर को मिलीमीटर में बदलोगे तो कितनी संख्या आएगी, 6। Kilo hecto decigram deca hecto milligram, ऐसे आप फार्मूला याद रखना, ठीक है। चलो milli centi decigram deca hecto kilogram, milli centi decigram, ये वाला फार्मूला किसको किसको याद है, milli centi decigram kilo hecto gram. आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं निम्न में से कौन सी संख्या 99 के उचित रूप को दर्शाती है। तो फटाक से बताइए 47 का क्या होगा। तो 47 सी किसको दर्शाता है, 100 को, तो सी माइनस दस हो गया और प्लस में ये कितना हो गया आपका 9 हो गया, तो ये कितना हो जाएगा, 99 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीसरा सही है। इधर देखिए क्या बोल रहा है, सी माइनस दस प्लस में ये 9 ऐसे कभी लिखा था, देखे हैं गलत है। ये कैसे है, ये भी गलत है। 50 में जोड़ा है, अरे भाई 100 के करीब सी है तो उसमें से 10 घटा के 9 जोड़ दो ना, ये ऑप्शन आपका तीसरा सही होगा बच्चे का। देखो मान ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात करना है आपको कैसे, इसको इसको जोड़ के इसको घटा देना है। तो 48 का मान आपका बच्चे ने सही निकाला है, M C L X X X triple I, ठीक है। वह कौन सा कोण है जिसका माप 136 और 77 के अंतर से 29 अधिक है। अरे भाई इसमें सोचना क्या है, 136 माइनस 77 प्लस में 29 कर दो ना, इसको घटा दो भाई, कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा। यहाँ पे कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, प्लस में 29 करोगे तो कितना आ जाएगा, 8, और पाँच दो सात आठ। ये कौन सा कोण होगा, इसे हम न्यून कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, न्यून कोण बोलते हैं। चलिए बहुत मजा आ रहा होगा, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको मजा आ रहा होगा। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पे। 50 क्या कह रहा है, नीचे दी गई आकृति में कौन से कोण दो कोण से बड़े हैं। कोण दो कोण से बड़े, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, दो समकोण से बड़े हैं, कौन से कोण। नीचे दी गई आकृति में कौन से कोण आपको बताना है कि दो समकोण से बड़े हैं, आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, केवल सी ही बड़ा है, आप निकाल के एक बार देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित विधान को पढ़िए और उचित पर्याय चुनिए। विधान ए, वृत्त के सभी जीवों से व्यास बनता है। वृत्त के सभी जीवों से व्यास बनता है, वाह, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया विधान है। ये देखो इक्यावन नंबर क्वेश्चन का विधान बहुत खतरनाक दिया है कि वृत्त ये वृत्त के सभी जीवों से व्यास बनता है। भैया खुद जीवा ही व्यास होता है यार, व्यास जो होता है ना, व्यास सब जो आपका जीवा होता है सबसे बड़ा व्यास होता है। और जिया तो भाई हइये को जीवे है, हइयो एगो जीवे है, हइयो एगो जीवे है, हइयो एगो जीवे है, हइयो एगो जीवे है, लेकिन जो सबसे बड़ा जीवा होता है ना वो व्यास ही होता है। तो ये पहला विधान मेरे हिसाब से गलत है, तो गलत है तो क्या किया जाएगा, विधान बी, व्यास वृत्त की सबसे लंबी जीवा है, एकदम सही है भैया, केवल विधान बी सही है। ये भी क्वेश्चन पूछने वाली थी, बच्चे ने गलत जो किया होगा कोई बात नहीं है बच्चे, होना चाहिए थोड़ी थोड़ी गलतियां इंसान के चक्कर होता है। अगला प्रश्न बावन नंबर है, बावन नंबर का आपको बताऊं, ये तो सही होना चाहिए, दो सौ पच्चीस पॉइंट थ्री फाइव, छोटे छोटे क्वेश्चन बताने की जरूरत नहीं है। तिरपन, यदि एक कार की गति सौ किलोमीटर प्रति घंटा से पचास किलोमीटर प्रति घंटा कम की तो वही अंतर तय करने के लिए कितना समय लगेगा। तो ये भी कोई बड़ी बात है यार, दुगुना कर दो ना, दुगुना कर दो, दुगुना हो जाएगा। अगला प्रश्न चौवन नंबर, एक ट्रेन अठारह सौ बासठ किलोमीटर अं-, अंतर अंठानवे किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है, तो ये अंतर तय करने में कितना लगेगा। भाग लगा दो, भाग लगा दोगे तो एकदम अंतर आ जाएगा, सोचना नहीं है, भाग लगा देना है। बच्चे ने सही किया है, उन्नीस घंटे होगा। नौ आठे बहत्तर, देखो कैसे कर सकते हो, नौ आठे बहत्तर दो बावे तो उन्नीस के सिवाय कोनो आंसर है ना हो, ये कर एकदम फिक्स बावे। सात दूनी का चौदह, चार इकाई के अंक आई चार दिले बा, और ये देखिए सच अतिरिक्त चौबीस, चार यूनिट डिजिट बा और आठ यूनिट डिजिट बा, नहीं ना दुए ना बा, तो नौ आठे बहत्तर एक ऑप्शन सीधे सीधे आप आसानी से बोल सकते हैं कि ऑप्शन नंबर तीसरा सही है। ये क्वेश्चन आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पचपन नंबर का मैं डायरेक्ट आंसर बताने वाला हूं। कह रहा है कि जिस, जिसमें तीन विभिन्न अंक हो, ऐसे चार अंक की सबसे बड़ी संख्या और छह अंक की सबसे छोटी संख्या का योग ज्ञात कीजिए। तो आपको कह रहा है कि जिसमें तीन विभिन्न अंक हो, इसमें एक ही विभिन्न अंक, एक ही अंक ही है, इसमें एक दो तीन विभिन्न अंक है, ये सही है, ऑप्शन नंबर आपका सेकंड सही है। चलो क्वेश्चन नंबर 56, 56 का बच्चे ने आंसर मारा है। ये बहुत छोटा क्वेश्चन है, बताने की कोई जरूरत नहीं है। सिक्सटी सेवन पॉइंट, ये sixty seven comma zero nine two होगा इसका, ठीक है। संतावन, एक सरल कोण के एक चतुर्थांश का पूरक होगा, पूरक होगा क्या होगा भाई, पूरक क्या होगा? तो आप बच्चे ने एक गजब का आंसर दिया लेकिन थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, ये गलत है बाबू, ये हो जाएगा फोर नंबर सही, ए और डी हो जाएगा। ए और डी उसका पूरक मतलब क्या हो जाएगा, न्यून कोण भी होगा और आपका समकोण का आधा भी होगा, तो यहाँ पे सही है। चतुर्थांश मतलब कितना होता है, एक सरल कोण का चतुर्थांश मतलब कितना होता है, ये आपका हो गया एक सरल कोण और इसका मान कितना है वन एट्टी अपान में फोर, कितना हो गया फोर्टी फाइव, कितना हो गया फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव आपके सामने दिख ही रहा है, आपका सोचना है बताओ, फोर्टी फाइव दिख रहा है तो क्या होता है, वो न्यून कोण होता है ना, और समकोण का आधा नहीं होता है, हैं समकोण का आधा होता है ना फोर्टी फाइव जी। एक कोण समकोण के आधे से तीन गुना है, उसका संपूरक बताओ। तो इसका ऑप्शन, तो मेरे दोस्त इसका आंसर आपके सामने जो दिया है इसका हो जाएगा अंठावन का पैंतालीस डिग्री, अंठावन क्या क्या हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। उनसठ का आपके सामने आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। चलिए फटाफट करते हैं, तीन अपान में पाँच हो जाएगा। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ, क्वेश्चन नंबर आपके सामने जो साठ दिया उसका आंसर देखिए, ये बच्चे ने सही मारा है, ऑप्शन नंबर तीन होगा, नौ अपान में चौदह, दो अपान में तीन, पाँच अपान में छः, सात अपान में आठ ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर साठ से इकसठ की तरफ बढ़ते हैं। इतना तो मैं आपको बता दिया हूं, उम्मीद है कि पूरा समझ में आया होगा। इतना संख्या में छह का स्थानीय मान और अंकित मान का गुणन होगा। अरे क्या यार, कुछ नहीं करना, इसका स्थानीय मान निकाल लो, कितना होगा छः और जगो अंक तगो जीरो, दो दो चार गो जीरो, और इसका गुणनखंड यानी छः, इसका वास्तविक मान यानी अंकित मान कभी भी चेंज नहीं होता। तो छत्तीस आया है तो छत्तीस लगा दो ना, छत्तीस कर दो। बाप रे बाप, ये कितना जीरो दे दिया यार, हैं गजब का कमाल है, ये कितना जीरो है, फिर भी बच्चे ने आंसर सही मारा है, गुड। ठीक है, चलिए आगे बोल-, बढ़ते हैं। तीन विभिन्न अंकों का उपयोग करके सबसे छोटी पांच अंकीय संख्या ज्ञात कीजिए। तीन अंकों की विभिन्न संख्याओं का प्रयोग करके पांच अंकीय संख्या आपको बताना है। बच्चे ने ऑप्शन ठीक लगाया है, वन ट्रिपल जीरो टू। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री का चौबीस के गुणनखंड होंगे। चलिए फटाफट करते नहीं तो टाइम बहुत अधिक लग जाएगा। चौंसठ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन आपका छत्तीस होगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन जो आपके सामने पूछा गया है इसका ऑप्शन भी बच्चे ने सही लगाया है, बत्तीस हज़ार सात सौ पैंतीस होगा। और इसके बाद छाछठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका भी आंसर बच्चे ने सही लगाया है, चार होगा। और इसके बाद जो सड़सठ नंबर क्वेश्चन है पूछा गया है कि व्युत्क्रमी की गुणा कीजिए, तो सिक्सटी सेवन का वन अपान में सिक्स हो जाएगा।
68 का ऑप्शन बच्चे ने गलत लगाया है, इसका ऑप्शन पाँच सही पाँच अपन में बारह हो जाएगा। और चलते हैं, घास के सामने फोटो लिया गया था, बच्चे ने बड़ी मेहनत करके फोटो भेजा है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 देखते हैं। 69, एक बल्लेबाज 190 रन बनाते हैं जिसमें 10 चौका और इतने छक्के शामिल है, तो कुल रनों की कितने प्रतिशत उसने विकेट्स के बीच दौड़कर बनाए। अरे भाई दस चौका चालीस, अच्छा छः एक का छत्तीस, इसको जोड़ दो और इसमें से घटा दो, पता चल जाएगा। और उसके बाद परसेंटेज निकाल दो, तो परसेंटेज बच्चे ने लगता है सही निकाला है, सिक्सटी परसेंट ही होगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा चार सौ सोलह, कितना होगा चार सौ सोलह स्क्वायर सेंटीमीटर अट्ठासी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, सेवेंटी वन में बच्चे ने सही निकाला है, क्या निकाला है बच्चे ने भाई? तो लगता है ये मुझे ही निकालना पड़ेगा क्या, बच्चे ने सही लिखा, नहीं निकाला है क्या? तो बच्चे ने क्या निकाला है आपको मैं बता दूं कि इसका ऑप्शन क्या होगा। क्या पूछा है, दिए गए आकृति में अनाच्छादित क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए, यानी आपको क्षेत्रफल बताना है तो इसका हो जाएगा 24.55, चेक कर लीजिएगा एक बार आप लोग। बहत्तर नंबर का, एक किसान पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से इतना रुपये कर्ज लेता है, तीन साल में बैंक को कितना भुगतान करेगा। भुगतान मतलब होता है मिश्रधन, क्या निकालना है यहाँ पे, मिश्रधन नहीं, मिश्रधन ही तो होना चाहिए। एक मिनट रुकिए, ब्याज पूछा है क्या, एक किसान पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से इतना रुपये कर्ज लिया, तीन साल में और बैंक को ब्याज भुगतान पूछेगा, सीधे सीधे ब्याज कह दिया है तो कुछ नहीं करना है, ब्याज का आपको फार्मूला लगा देना है, गुणे तीन गुणे पाँच कर देना है, अपान में सौ कर देना है, कैंसिल हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह गुणे सौ इक्वल टू पंद्रह सौ होगा, कितना होगा पंद्रह सौ होगा, ठीक। ये तिहत्तर का क्वेश्चन बासठ हजार होगा। और चौहत्तर का समकोण के दो तिहाई से संपूरक का पूरक ज्ञात कीजिए, तो इसका भी आंसर बहुत ही लाजवाब मारा है बच्चे ने, साठ डिग्री, साठ डिग्री इसका ऑप्शन होगा, साठ डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, ये बताइए एक स्टेट है कि नहीं, स्टेट है ना, और ये हो गया फोर्टी सेवन, स्टेट का मान कितना होता है वन एटी प्लस में छप्पन प्लस में एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी हो जाएगा, होगा कि नहीं। इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा तीन हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से पहले तीन ही तो आप घटा लीजिए, कितना आएगा सात आएगा, किसके में सात दिया है तो सतहत्तर में सात दिया है। पचहत्तर क्वेश्चन हो चुके हैं, आप बताना है कितना आपके बन रहे हैं। इसके बाद नंबर आता है अपना जीके जीएस का, तो जीके जीएस के लिए थोड़ा सा धैर्य आप। चलिए मेरे प्यारे साथियों, अब हम देखेंगे सामान्य ज्ञान, धुआं में उड़ाएंगे सामान्य ज्ञान को, टाइम नहीं लेंगे। पहले का आंसर पूछ रहा है, एक खेल में जिसमें बोर्ड होता है और छोटी पहिया होती है उसके स्केट बोर्डिंग कहते हैं। यह पुरस्कार कमल पद के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार आपका पद्म विभूषण होता है, पहला भारत रत्न होता है। दो हज़ार सात में पद्म विभूषण किसे दिया गया था? सचिन तेंदुलकर, महानतम क्रिकेट खिलाड़ी को दिया गया था। अगला प्रश्न है, उचित पर्याय चुनिए और वाक्य की पूर्ति कीजिए। सीधी क्रम में पर्वतों को श्रृंखला कहते हैं।
आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने जो दिया है उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। 80 नंबर क्वेश्चन है, पूछा है उचित पर्याय चुनिए और बताना है पानी को सार्वजनिक द्रवक, जिसे हम सॉल्वेंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट बोलते हैं, उसके के कारण होता है ये अनेक वस्तुओं को घोल सकता है, अपने अंदर मिला सकता है। 82 वन नंबर है, बिना पानी में दीर्घ यानी बहुत समय तक जीवित रहने वाली प्राणी कौन सी है? उट्टा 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 रेगिस्तान की जहाज होती है। एकमात्र प्रजाति जिसमें नर बच्चों को जन्म देने की शक्ति होती है समुद्री घोड़ा होता है। सिंगलेस छाम नृत्य सिक्किम के नृत्य हैं। ये बेटा ने बहुत सही किया है, लेकिन मैथमेटिक्स की जान ले ली है। वाहन की गति मापने के लिए उपयोग में लाने वाला साधन होता है ओडोमीटर, डिस्टेंस मापता है बेटे, स्पीडोमीटर होगा आंसर, स्पीडोमीटर होगा। आपको ध्यान से क्वेश्चन कर, ये देखिए आपके पैदाइशी से दसों बीसों पच्चीसों वर्ष पहले का एक प्रश्न पूछा है, इसे हम इतिहास कहते हैं। लिखा है दिल्ली एशियन गेम्स 1982 के शुभंकर पर किस प्रणाली को निरूपित किया गया था? अरे बाबा, इतने पहले क्वेश्चन काहे को पूछते हो कि बच्चे कंफ्यूज होकर पंडा लगा दिए हैं। हाथी पूछ लिए होते। निम्नलिखित में कौन सी विटामिन की कमता कारण रिकेट्स यानी सूखा रोग होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, रिकेट्स बोलते हैं। विटामिन 12 नहीं, विटामिन क्या होती है, विटामिन डी होती है। विटामिन डी के कारण सूखा रोग होता है और इसे आप घाम की ऊर्जा से प्राप्त करते हैं। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। भारतीय गवर्नर जनरल था राजगोपालाचारी। अगला प्रश्न यानी 88, उस भारतीय परमाणु भौतिक शास्त्र को पहचानिए जो Tata Institute of Fundamental Research की स्थापना किए थे, होमी जहांगीर भाभा। होमी जहांगीर भाभा। बांग्लादेश का निर्माण 1971 में हुआ था। बांग्लादेश का निर्माण 1971 में पश्चिमी पाकिस्तान के नाम से बांग्लादेश को जाना जाता था। ये हो गया। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 में होती है, 1945 में। मस्तिष्क से संबंधित रोग की पहचान को क्या कहते हैं? चैलेंजिंग क्वेश्चन है भाई, चैलेंज करने वाला ये दोनों होता है ब्रेन से रिलेटेड, मोनोजाइटिस और माइग्रेन, ये दोनों ही आपका ब्रेन से रिलेटेड है। चैलेंज कर लेना, कॉमन नंबर सबको मिल जाएगा, ठीक है। गाय के गोबर का उपयोग खाद बनाने के लिए कर सकते हैं, कारण यह है कि उसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। अगले प्रश्न यानी कि अब 92 से चलेंगे 100 तक का सफर तय करेंगे आपके साथ। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? बाबा राष्ट्रपति करते हैं। कोलकाता हुगली नदी के किनारे है, पद्मा नहीं बेटे, पद्मा नदी के नहीं किनारे हैं। उचित विकल्प आपको बताना होगा। हवा महल, उमैद महल, ये ग्वालियर वाली बात पूछा है जिसे महाराजा जयाजीराव सिंधिया कहते हैं, इसे उमैद भवन महल बनवाया गया था यहाँ पे, ठीक है।
रामायण में श्री राम की ने सीता से विवाह किस स्थान पे किए? नेपाल में जीवत जनकपुर आवेला, जनकेपुर से शादी कैले रहलन सीता से। उचित विकल्प चुनिए। आपका ये पूछा है अपने भोजन मूलों में संचयन करते हैं तो उसे हम प्याज का संचयन करना चाहिए हमको। देखिए भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहा है, आप लोग छोड़ के जाइएगा मत, मजा आएगा। सबसे अधिक तेजी से ठीक होने वाला शरीर का कौन सा अंग है जिसे आप लीवर बोलते हैं? टेस्ट ऑफ जहर। यकृत आपके जहर का टेस्ट भी कराया जाता है, उसे लीवर ही कहते हैं। लीवर से ही हम लोग जहर का टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ये आपका सबसे तेजी से अपने आप को ठीक करता है, उसे यकृत कहते हैं। अयोध्या इस नदी के तट पे है, अयोध्या सरयू नदी के तट पे, गंगा पे नहीं है बाबू, गंगा पे बनारस शहर स्थित है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे है, संजना को ज्ञात हुआ कि जैसे जैसे बीज अंकुरित होता है वो पौधे बनने लगता है, ठीक है भाई। इस तरह से अंकुरित हुआ, इस तरह से पौधा बनना स्टार्ट होता है, तो पत्तों का आकार छोटे होने लगता है, छोटे होने लगता है। इसका कारण बताइए आप लोग क्या होता है? इसका कारण ये होता है कि बीज के पत्तों का भोजन विकसित होते हुए पौधों के लिए इस्तेमाल होने लगता है। ऑप्शन नंबर थर्ड। आगे प्रश्न है आपके सामने। अब आगे प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं पूरे की पूरी। देखो भाई इसको फटाफट करना, ऐसे ही पूरी की पूरी वीडियो लेट हो चुकी है तो आपको सोचना नहीं है, फटाफट करना है, ठीक है। मैं सोचा था कम समय में कर दूंगा, लेकिन मैं विकास करता गया। इसको ऑप्शन आपके सामने फोर नंबर होगा, फोर नंबर, ठीक है। इसका ऑप्शन पूछा है कि इसमें कौन सा होगा, तो रिलेशन बताना है, इसका इससे रिलेशन है तो इसका किससे रिलेशन होगा, आपको फटाफट बता देना है कौन सा रिलेशन आपका होने वाला है। तो आप इससे रिलेट कीजिए, ये बाहर आया तो इसमें कोई बाहर कोई चिन्ह दिख रहा है तो ये फाड़ेगा तो नहीं, ये पूरा गलत है। ये देखिए ये बाहर जाएगा, ऐसा आकृतिक बाहर बनेगा, ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो सही कौन है? ऑप्शन नंबर चार आपका सही हो गया है, ठीक है। 103 की तरफ बढ़ते हैं, पूछा है कौन सा शामिल है, तो ऑप्शन नंबर एक होगा इसमें, यही इसमें शामिल है। 104 आपको सॉल्व करा दिया जाए तो पाँच को दो को जोड़ेंगे तो कितना होगा सात, चार और तीन को जोड़ेंगे तो कितना होगा सात, एक और छः को जोड़ेंगे तो कितना होगा, तो छः ही तो होगा। पुटअप क्या होगा, छः होगा। ऑप्शन देख लो भाई कौन सा है, ऑप्शन नंबर आपका चौथा होगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे पूछा है, बी आता है दो नंबर पे, दो का स्क्वायर कितना हो जाता है चार, जी कितने पे आता है सात का, सात का स्क्वायर कितना होगा उनचास, उनचास कोई ऑप्शन में है उसे ट्रिक कर दो, बिना सोचे करो ट्रिक। विषम आपको छटना है, इसमें विषम पृथ्वी होगा। विषम ज्ञात कीजिए, विषम क्या ज्ञात करना है, 97, 47 और 19 एक अभाज्य संख्या होती है, 81 आपकी अभाज्य नहीं होता है, इसीलिए आपका सही ऑप्शन 81 होगा। विषम छाटिए, पुस्तक, पेंसिल और रबर एक ही प्रजाति से आते हैं पढ़ने लिखने में, लेकिन कंप्यूटर भी आता है, लेकिन ये टेक्नोलॉजी की बातें आ जाती हैं। यहाँ पे आपका 109 का ऑप्शन देखा जाए तो 109 में देखिए यहाँ पे चार भुज अंदर पांच भुजा, ये हो गया पांच भुजा तो छः भुजा। और इधर देखिए आप इसमें आप जो देख रहे हैं, छोटा कर दे थोड़ा, हाँ कर दो छोटा, तो ये देख रहे हैं तीन भुजा तो चार भुजा, सब में एक एक भुजा प्लस हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक भुजा घट गया है, इसीलिए ये तीसरा ऑप्शन होगा। आपको छाटना था इसको। कानपुर, विजयवाड़ा और गुवाहाटी सभी शहर हैं, लेकिन गंगा एक नदी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 111, ये देखिए गिटार, सितार, बांसुरी एक जैसे हैं, व्हीलर अलग होती हैं। आपका क्वेश्चन नंबर 112 था, ये सोचने वाला नहीं था। देखिए डी जी ए, डी जी ए मतलब इसका मान कितना होता है चार, इसका मान कितना होता है सात, इसका मान कितना होता है आपका एक, तो सात चार ग्यारह एक बारह हो गया जोड़ने पे। उसी प्रकार से आपको ए का मान एक होता है, एम का मान कितना होता है तेरह होता है, क्यू का मान कितना होता है सत्रह, तेरह सत्रह तीस, तीस एक इकतीस हो गया, इकतीस आपका ऑप्शन नंबर टू सही है। अनुपस्थित संख्या का भरिए, ये अनुपस्थित संख्या सबको गलत किया है, लेकिन मैं डायरेक्ट आपको बताऊंगा। पाँच का स्क्वायर कितना होता है, माइनस तीन करना है, आपका बाईस आ जाएगा। और आठ का स्क्वायर कितना होता है, माइनस तीन करना है, कितना हो जाएगा, इकसठ हो जाएगा। इकसठ ऑप्शन एक सही है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ हम चौदह पे चलते हैं। एक सौ चौदह सभी प्रश्न आपको करा के मैं जाऊंगा, अब बहुत ही कम समय में कराऊंगा। चार सौ माइनस बारह माइनस बारह माइनस बारह माइनस बारह, सब में क्या हो रहा है, बारह बारह माइनस हो रहा है, बारह बारह क्या हो रहा है माइनस, तो कितना हो जाएगा तीन सौ बावन हो जाएगा इसका आंसर। तीन सौ बावन किस में होगा, तो इसमें होगा। अनुपस्थित संख्या को ज्ञात कीजिए, तीन दूनी का छः, यहाँ पे आपका जो होगा एक सौ तिरपन होगा, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। तीन गुणे दो प्लस में वन हुआ है, सात गुणे दो प्लस में दो हुआ है, उसी प्रकार से सोलह गुणे दो प्लस में तीन हुआ है, उसी प्रकार से आपका चौहत्तर गुणे दो प्लस में पाँच हो जाएगा। आगे आप मिला सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। एक सौ सोलह का आपके सामने जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, फटाफट मिला लीजिएगा। कैसे हो रहा है आपको मैं बता दूं, चार नंबर के बाद आ रहा है, चार पे डी आता है ना, चार पे डी आता है, एच कितने पे आता है आठ पे आता है, एल कितने पे आता है बारह पे आता है, पी कितने पे आता है बीस पे आता है, सॉरी सोलह पे आता है, कितने पे आता है सोलह पे, तो सोलह के बाद चार चार जब बढ़ रहा है तो इसमें तो बीस आएगा, बीस पे क्या आता है तो टी आता है, तो टी किस में डबल है तो इसमें डबल है, यही आंसर हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, ये देखिए दोनों आपस में ज्वाइंट होके ये फिगर बनाया, दोनों आपस में ज्वाइंट होके ये फिगर बनाया, दोनों आपस में ज्वाइंट होके कौन सा फिगर बनाएगा, ये मस्ती कर रहा है, मस्ती कर रहा है, ये फिगर ऑप्शन नंबर थर्ड में है। ये देखिए पुस्तक का संबंध लेखक से है तो पकवान का संबंध बावर्ची से होगा, पुस्तक का संबंध समरूप बताइए, बाढ़ का संबंध सूखा से है तो प्रभावशाली का संबंध किससे होगा, सोचना से होगा। एकदम बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने एक सौ बीस बताना है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको सोचना नहीं है।
ए डी ई और एफ जी आई, ये क्वेश्चन आपको थोड़ा करना होगा, बढ़िया से करा दूंगा, चलो करा देता हूं अच्छा से, कोई बात नहीं है। ऑप्शन बच्चे का सही है, दो नंबर ऑप्शन होगा, बता दे रहा हूं, लेकिन कैसे होगा आइए देखते हैं। ए के बाद आपका एफ आ रहा है, कितना जुड़ा रे भाई, कितना जुड़ रहा है, ए के बाद एफ कह दोगे कि पाँच जुड़ रहा है, तो आपका के में कितना जुड़ना चाहिए, पाँच, पाँच जुड़ेगा तो कितना आएगा आपका, सोलह पे आ जाएगा। सोलह पे क्या आता है, पी आता है। गुड, पी आपका किसके किस में मिल गया, इसमें मिल गया, इसमें ये दोनों गलत हो गया आपका, ठीक है, ये गलत हो गया। फिर अब अगले क्रमांक पे चलते हैं, अगले क्रमांक पे चलते हैं डी, डी में प्लस कितना किया गया है, तीन, तो आपका जी आ गया है। उसी प्रकार से एन में प्लस तीन करोगे तो कितना आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। क्यू किस में है, दोनों में क्यू है, अभी इसमें भी क्यू है और इसमें भी क्यू है। अगले प्रश्न चलते हैं, ई में कितना जोड़ा गया है, पाँच जोड़ा गया है, तो जे आ गया है, तो ओ में प्लस पाँच कर दो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, तो टी हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। खांसी का संबंध गला से है तो अस्थमा का संबंध फेफड़ा से होगा बेटे, फेफड़ा से होगा। यकृत कहाँ से आ गया मेरे लाल, यकृत कहाँ से आ गया, ये देखो एक सौ बाईस नंबर। अब ये क्वेश्चन स्मार्ट क्वेश्चन कहे जाते हैं, ये क्वेश्चन स्मार्ट है, पूरे इतिहास गवाह है, ये क्वेश्चन स्मार्ट था। घुटना, पदांगुली, पिंडलिया, एड़िया, पद ग्रंथि, पद ग्रंथि वक्र में होती है, यानी यहाँ आपकी जो पैर होती है ना, पैर, तो पीछावा एक पद ग्रंथि जो वक्र होती है ना किडनी, उसी में आपकी पद ग्रंथि सबसे लास्ट में ही होगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही होगा। ये देखिए आपको सजाना था, सजाने में क्या सोचना था, पीपी सब में है तो इसको नहीं लगाएंगे, आर आर सब में है तो इसको नहीं लगाएंगे। बात आती है आई, तो ई के बाद आपका आई आता है, तो पहले तो भैया ई वाले आएंगे यानी सी डी आएंगे। फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वाला पॉइंट की आई है सी में, सी में किस में आई है और डी में आपका ई है, तो पहले क्या होगा, डी होगा, तो डी किस में था, ऑप्शन नंबर थर्ड में था, सोचना ही नहीं था। एक सौ चौबीस नंबर का आंसर बताइए, तो एक सौ चौबीस का आंसर सबसे पहले क्या होगा, पहले ताप आएगी यानी पहले डी होगा, पहले क्या आएगी, पहले ताप आएगी, पहले क्या आएगी, ताप, यानी डी होगा। फिर ताप के बाद आपका वाष्पीकरण होगा, ताप हुई तभी ना वाष्पीकरण हुई, वाष्पीकरण के बाद शीतलन होगा, शीतलन के बाद बादल बनेगी, बादलन के बाद वर्षा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही है। इसमें सोचना क्या, एक सौ पच्चीस और लास्ट प्रश्न तिरालीस मिनट लग गए, कोई बात नहीं। जल प्रतिबिंब आपको बताना था, तो ये आपका ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। Good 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 good. अब बताइए कि एक सौ पच्चीस में आपके कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, दो क्वेश्चन क्लाइम है, एक सौ पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस कितने बने हैं, जिसके भी अगर, जिसके भी अगर, जिसके भी अगर आपके सौ प्लस क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की हकदार होगा और सेलेक्ट भी हो जाएगा। Bye bye, take care.